माँ की कृपा को, माँ की शक्ति को महसूस करें, माँ के चरणों में झुक जाएं, माँ को प्यार करें। और आसान ढंग मैं आपको बताता हूँ, आप अपने इष्ट देव के साथ अपना कोई भी रिश्ता बना लें। माँ की पूजा करते तो माँ का रिश्ता तो है ही, और उसके लिए आपको अपनी माँ से बहुत प्यार करना पड़ेगा। पहले आप अपनी माँ को प्यार करोगे जिसने जन्म दिया है, उसके पश्चात ही आपका माँ भगवती के साथ रिश्ता बन पाएगा। आपके इष्ट शंकर भगवान हैं, विष्णु जी हैं, पिता का रिश्ता बना लें। गणेश जी हैं, पिता पिता का, भाई का, दोस्त का रिश्ता बना लें। krishna जी हैं, सखा का रिश्ता बना लें। पर जो भी रिश्ता आप बना रहे हो, दुनियावी रूप से जो आपका रिश्ता है कहीं किसी से भी, कोई माता जैसा है, पिता जैसा है, सखा जैसा है, सखी जैसा है, दोस्त जैसा है, भाई जैसा है, तो उस रिश्ते में भी बहुत ईमानदारी लानी पड़ेगी। जितना आप इमोशनली उस रिश्ते में होंगे उतना ही आपके ऊपर इष्ट देव की कृपा होगी। आप माँ को तो बहुत से भोग लगाते हो, अच्छे फूल चढ़ाते हो, अपने guru को भी अच्छा खिलाते हो, पर अगर अपनी माँ को, अपने पिता को नहीं खिलाते हो, उनको प्यार नहीं करते हो, तो ध्यान में पूरी जिंदगी लगे रहो, ट्रेडमिल की तरह आगे नहीं बढ़ पाओगे।